अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे हैं आप लोग? अभी इस वीडियो में बात करेंगे सऊदी अरब की बहुत सारी ज़रूरी news है। सोशल मीडिया पर नौकरी देने का बहुत सारे लोग दावा करते हैं, लेकिन लेडीज़ ने कुछ ऐसी घटना की है जिसको अभी आपको शेयर करेंगे। बहुत लोगों को चूना भी लगाया गया है, प्लस 375 लोगों को वार्निंग दिया गया था कि कोई भी बिना परमिट के ये काम मत करना वरना आप लोगों को जुर्माना लगेगा। अजनबी को जुर्माना लगा है। प्लस रोड पे आप गाड़ी चला रहे हैं, स्पीड लिमिट को ऐलान हुआ है। रमज़ान को लेकर इफ्तार का भी बातचीत अभी आपको शेयर करूंगा और भी ढेर सारी news. और कुछ हमारे भाई इंडिया जाना चाहते हैं जिनको 2,20,000 रुपये देना पड़ेगा घर जाने के लिए, और भी ढेर सारी news. और स्पेशली सऊदी अरब बदल रहा है तो कुछ वायरल सेंसेशन को लेकर के कुछ बढ़िया बढ़िया फ़ोटोज़ आए हैं, रमज़ान में कुछ वायरल चल रहे हैं, तो हम आपको भी शेयर करें। वीडियो को पूरा देखिएगा, नए हैं तो शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, यूट्यूब चैनल, Facebook, इंस्टाग्राम जहाँ भी देख रहे हैं। आइए आगे news जानते हैं फटाफट से। सऊदी अरब की बहुत सारी news रहती है, डेली कुछ ना कुछ अपडेट आता था, हम आपको शेयर करते रहते हैं। इसी तरीके से आज की news आप देख लो, अगर आप ये वीडियो पूरा देखोगे तो आपको कुछ समझ में आएगा। जैसे कि आप सबको पता है कि नया सऊदी अरब बन चुका है। सऊदी अरब में कयामत कमिंग सून, प्रिपेयर फॉर जहन्नम। ऑफिशियली वेरीफाइड अकाउंट है। अगर ये अकाउंट मैं खोलता हूँ तो ये सऊदी कोई लड़की चला रही है जिन्होंने इसमें पूरा पोस्ट किया हुआ है कि न्यू सऊदी अरब में क्या क्या हो रहा है। और ये मिस वर्ल्ड सऊदी अरब की बन चुकी है और इन्होंने पार्टिसिपेट किया था, इन्होंने भी जीत लिया है, ठीक है। और यहाँ पे कुछ फ़ोटोज़ वगैरह हैं, आप देख सकते हैं। ये देखो, ये देखो, ध्यान से देखिए, इनका जो पीछे सऊदी में इवेंट चल रहा है, इनका कपड़ा देखिए। नया सऊदी अरब है भाई, क्या करेंगे, ये देख लीजिए, ये देख लीजिए, ये देखिए, ये नया सऊदी अरब है। जी हाँ, आपसे सिर्फ इतनी बात कहूँगा कि you are disgusting, Saudi women should. मैं आगे क्या बोलूँ, मेरे से बोला नहीं जाएगा, बट इतना बोलूँगा कि आपका क्या कहना है। जी हाँ, रमज़ान में इनका शूट चल रहा है, इतनी अच्छी अच्छी वीडियो, इतनी अच्छी अच्छी रील बन रही है, फ़ोटोज़ खींच रहे हैं, क्या कहेंगे आप? आगे news जानते हैं। अगर इस टाइम पर हमारे बहुत सारे भाई घर आना चाहते हैं और इनको इतनी मदद कर दे कोई गवर्नमेंट, घर भेज दे भाई। हमारे एक भाई का नूर मोहम्मद नूर आलम सिद्दीकी करके ट्विटर पे ट्वीट करके शेयर किए हैं कि हमारे एक भाई हैं जिन्होंने 5 बार मैसेज किया, मेल भेजा, इनको जेल में है, इनको रिहा नहीं किया गया, इनको घर भेजना है। तो कहा गया है कि 10,000 रियाल दोगे, 2,20,000 रुपये जमा करोगे तो हम आपको मिस्टर रणधीर जायसवाल को घर भेजेंगे इंडिया से। सऊदी अरब में पैसे का डिमांड चल रहा है और ये जो बता रहे हैं ये इंडियन एम्बेसी की तरफ से हो सकता है? नहीं। सऊदी अथॉरिटी की तरफ से होता है? नहीं। मुझे लगता है ये सऊदी का फील उफील का चक्कर है या कंपनी का कोई चक्कर है जिसकी वजह से इनको प्रॉब्लम हो रही है। ऐसे हमारे बहुत सारे भाई जो सऊदी में परेशान हैं, इंडियन एम्बेसी से कांटेक्ट करें, वही आपकी मदद करेगी। चाहे आप 10 बार ट्वीट करें या 50 बार ट्वीट करें, 50 बार करें या 1000 बार करें, ट्विटर पे आप वही हेल्प करेंगे, आपकी कोई और मदद नहीं करेगा। किसी भी इलीगल तरीके लोगों के साथ कॉन्टैक्ट मत बनाइए। 10,000 रियाल 20,000 रियाल आपका ले लेगा और एयरपोर्ट पे आपको फंसा देगा। कई लोगों के साथ ये हो रहा है और इसका मैं प्रॉपर प्रूफ भी आपको शेयर करूंगा।
बट इसके लिए मैं रमज़ान के बाद का टाइम ले रहा हूँ आपको, क्योंकि अभी मैं शेयर नहीं करूँगा, लड़ाई झगड़ा नहीं चाहिए मेरे को। तो कई सारे लोगों के साथ फ्रॉड हो रहा है, इंडिया आना चाहते हैं, सब जेल में फंसे हैं, तरहील के जरिए फंसे हैं, हुरूफ लगा हुआ है। तो कई सारे लोग आपको फ्रॉड वाली धमकी उमकी दे दे करके कह रहे हैं दो हज़ार दे दिया ना, चार हज़ार रियाल और दो, तब जाके मैं तुम्हारा टिकट दूंगा, तब जाके मैं तुम्हारा एग्जिट पेपर दूंगा। तो कई लोगों के साथ फ्रॉड कर रहे हैं, ऐसे लोगों से बचिएगा आप लोग। आगे की news शेयर करता हूँ मैं रमज़ान को लेकर के। माशाल्लाह आप देख सकते हैं ये फ़ोटोज़ अल खर्ज से आ रहा है हमारे सारे, माशाल्लाह कितना लंबा दस्तरखान लगा हुआ है, बहुत बेहतरीन, बहुत बेहतरीन। रियाद से आगे पड़ता है अल खर्ज। अल खर्ज म्यूनसिपालिटी की तरफ से लगभग ग्यारह हज़ार लोगों ने पार्टिसिपेट किया रमज़ान में इफ्तार खोलने के लिए। माशाल्लाह बहुत बेहतरीन वीडियो है और फ़ोटो आपके सामने शेयर कर रहा हूँ। अब मैं शेयर कर रहा हूँ यहाँ पे तीन सौ पाँच कार को फ़ाइन किया गया है, छः सौ पैंतालीस लोगों को फ़ाइन किया गया। तीन सौ पाँच कार है, छः सौ पैंतालीस आदमी अरेस्ट हुए हैं, तीन सौ पाँच कार बिना लाइसेंस वालों को पकड़ा गया है। यहाँ पर कहा गया है कि पाँच हज़ार का रियाल का चूना लगाया गया है। किन को? मैंने वार्निंग दिया था आप सबको और आप मान नहीं रहे हैं। जितने भी लोग कफील से गाड़ी लेके वो मार रहे हैं ना, अपना साइड से इनकम जनरेट कर रहे हैं, मेरे भाई सावधान हो जाओ भाई। अगर आपके पास आपकी गाड़ी है और कफील के नाम का है तो भाई एयरपोर्ट से चक्कर मत लो, आपको फ़ाइन भरना पड़ेगा। और पाँच रमज़ान में मैंने पहले वार्निंग किया था, आप लोग मेरी बात नहीं मानते हो ना। देख सकते हो यहाँ पे कहा गया है कि मक्का क्षेत्र में कई सारे लोग टीम रमज़ान में जो है गश्त कर रही है, दुकान में, मकान में, इधर उधर जो भी दुकान है, प्लस और भी फ़ाइन दिए गए हैं, खासकर कुछ ऐसे सामान जो बेचे जा रहे हैं रमज़ान के अंदर में जिनका कीमत ज़्यादा है बाज़ार में, उन्नीस हज़ार लोगों के आसपास में कुछ नियम कानून पास किए। और बिना परमिट के अगर कोई गाड़ी चला रहा है या कोई बिजनेस कर रहा है या कोई सामान बेच रहा है, ऐसे उत्पादों के संबंध में भी शिकायत दर्ज की जा सकती है जो कि अनुरूप नहीं दी गई या वारंटी लागू नहीं की गई है। भाई बहुत सारे नियमों का ये लोग भयंकर पालन कर रहे हैं। और आप लोगों को बोलना चाहूँगा कि तीन सौ पाँच कार जब्त किए गए हैं, नहीं फ़ाइन लगा है पाँच हज़ार रियाल का, किसको? छः सौ पैंतालीस लोगों को। और आप बिलीव नहीं करेंगे कि इस रमज़ान में आपका पाँच हज़ार रियाल एक लाख दस हज़ार रुपये के आसपास बैठेगा शायद, तो आपको पेनल्टी लग चुका है। बिलीव नहीं करोगे आप मेरी बात, बार बार कह रहा हूँ कि सो सुधर जाओ। अगर आपको गाड़ी चलानी है टैक्सी में तो बार बार चला लो, एयरपोर्ट पर मत बुकिंग करो। और ये सिर्फ अजनबी नहीं है, हमारे सारे इंडियन ज़्यादातर ड्राइविंग गाड़ी रखे हुए हैं, हमारे खुद के दोस्त को भी फ़ाइन आया है पाँच हज़ार रियाल का। ये फ़ाइन जो देख रहे हो ना, इसमें हमारे दोस्त का भी शामिल है। तो मैंने पहले पहले ही मना किया था उसको, तो वो सिर्फ छोड़ने के लिए गया था एयरपोर्ट पे।
कंपनी से छोड़ने के लिए गया था एयरपोर्ट पे और उसकी गाड़ी का फाइन कर दिया गया, क्योंकि वहीं पे खड़े हुए थे वो लोग। क्योंकि टैक्सी बुक करके क्यों नहीं आए आप? अजनबी जो गाड़ी में बैठा है पैसेंजर के तौर पर उसको कुछ कोई प्रॉब्लम नहीं है, ध्यान रखना। आगे news भाई, अगर कोई रोड 110 की स्पीड का है तो वहाँ पे 70 चलाओगे गाड़ी तो देखो एक्सीडेंट हो जाएगा। यहाँ पे ये बस सही चल रहा है, ये देखो ये तो जो लिमिट है उस हिसाब से गाड़ी चलाओ ताकि आगे पीछे वाले को कोई दिक्कत ना हो। सोशल मीडिया पर फ्रॉड करना कानूनन जुर्म है सऊदी अरब के अंदर में। सऊदी की लड़की ने कुछ ऐसा कांड किया जो आपके साथ हो सकता है। इस पूरी बातों में अगर मैं आपको शेयर करूँ इसमें है क्या, तो भाई व्हाट्सअप चलाते हो आप? जी हाँ, व्हाट्सअप को लेकर के ही अपडेट है। सोशल मीडिया पर नौकरी का विज्ञापन देना कई सारी लड़कियों को सस्ता पड़ रहा है, महंगा पड़ रहा है। जालसाजों ने ऑनलाइन नौकरी का झांसा देकर लड़की का पहचान पत्र लिया, जो कि इकामा लिया, उसको व्हाट्सएप के जरिए उनको वीडियो कॉलिंग ऑडियो कॉल पे बात की, उससे 2-4 हज़ार रियाल पे खींचे। इसके बाद कहते कि हम आपको नौकरी दे देंगे। यह भी कहा गया है कि सारी बातें व्हाट्सएप पर होगी। व्हाट्सएप होने के बाद बैंक खाता दिया गया, बैंक में से पैसा भी कटा, निजी मोबाइल नंबर भी कहा गया, और भी सारी सारी चीज़ें हैं। तो लड़की ने लड़की को चूना लगाया है, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने ऐसा कांड किया है जो आपके साथ भी हो सकता है। व्हाट्सएप पर ईमो पे कॉलिंग आता है जॉब को लेकर के, तो शायद आपके साथ फ्रॉड हो जाए और आप जॉब की तलाश में हो और आपको कुछ ना कुछ नज़र आ जाए कि आपके साथ फ्रॉड हो चुका है, तो ध्यान रखिएगा भाई। ऐसे तो लोगों को, बहुत सारे लोगों को ब्लॉक कर देते हैं सऊदी पुलिस, लेकिन कुछ ना कुछ भाई ऐसे हो जाते फ्रॉड ही कर ही लेते हैं। रमज़ान के टाइम पे हमारे बहुत सारे भाई परेशान रहते हैं और लड़कियां भी हमारे बहुत सारे इंडियंस हैं जो कि नर्स का काम करती हैं, तो पता सोचती है कि और एक्स्ट्रा भी काम हम कर लें, या कोई लेडीज़ फैमिली घर के अंदर भी रह रही है वो हस्बैंड के साथ में, तो सोचती है हम कुछ एक्स्ट्रा काम कर ले, तो ऑफिशियल जो ऐड वगैरह आते हैं उस पर ये लोग अपना फॉर्म भर देते हैं या मोबाइल नंबर या लिंक पर क्लिक कर देते हैं, तो इनकी सारी जानकारी उनके पास चली जाती है। तो इस तरीके से आपके साथ भी हो सकता है, तो सावधान रहिएगा। वीडियो शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और जो भी मस्जिद में कुछ देना चाहेंगे तो दे दीजिए, और इंशाअल्लाह जो भी जैसे डिटेल आएगी हम आपको शेयर कर देंगे। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।